सब्सक्राइब करें जुम्मा किचन को और बेल आइकन को दबाएँ ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आपके पास सबसे पहले फ्री में पहुंचें। Hello friends, welcome to Jumma kitchen. आज हम अपने किचन में बनाने जा रहे हैं एक बहुत ही मज़ेदार सर्दी की ख़ास डिश जिसका नाम है कीमा मटर आलू। सभी घरों में ये अक्सर बनाई जाती है और बहुत शौक से खाई भी जाती है। तो आज मैं आप लोगों के साथ अपनी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जो कि मैं अक्सर ही बनाती हूँ, सबको बहुत पसंद आती है। तो बहुत सिंपल रेसिपी है। तो उसके लिए मैंने एक प्रेशर कुकर लिया है, आप चाहे तो पॉट में भी बना सकते हैं। और इसमें मैंने डाला है तकरीबन एक कप ऑयल। ऑयल, नमक और मिर्च आप अपनी पसंद के हिसाब से ले सकते हैं। और ऑयल थोड़ा गर्म हो रहा है तो इसमें मैं डाल देती हूँ कुछ खड़े गरम मसाले, जो कि है काली इलायची, छः हरी इलायची, सात लौंग, आधा टीस्पून काली मिर्च और एक टुकड़ा दालचीनी का। इनको थोड़ा सा फ्राई होने देती हूँ। डालती हूँ मैं इसके अंदर दो टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। थोड़ा सा इसको भी मैं फ्राई कर लेती हूँ। और फ्लेम मेरी बिल्कुल लो है। तो मैं इसके डाल देती हूँ कीमा। तो मैंने लिया है एक किलो मटन का कीमा, आप चाहें तो बड़े का भी ले सकते हैं। कीमे को मैंने बहुत अच्छे से धो के छन्ने में डाल दिया था। अब इसका पानी बिल्कुल निचड़ चुका है। थोड़ी देर हम कीमा खड़े गरम मसालों और जिंजर गार्लिक पेस्ट के साथ भून लेते हैं मीडियम फ्लेम पर। तो कीमा थोड़ी देर मैंने भून लिया है। ये देखिए अब इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो अब हम डाल देते हैं इसके अंदर प्याज। तो चार मीडियम साइज की मैंने प्याज ली है और इनको मैंने बारीक चॉपर में डाल के चॉप कर लिया है। तो बस ये डाल देते हैं हम। इस रेसिपी के अंदर मैं प्याज को पहले डाल के गोल्डन फ्राई नहीं करती हूँ, उस तरह से भी किया जा सकता है, लेकिन मैं इसी तरह से ही बना लेती हूँ और ये बहुत झटपट और बहुत ही टेस्टी बन जाता है। तो बस मीडियम फ्लेम पे इसको अब दोबारा से मैं भून लेती हूँ। तो जब तक कीमा भुन रहा है हम दिखा देते हैं आपको ये मसाले, सिंपल मसाले हैं। दो टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून ज़ीरा पाउडर, एक टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च, एक टीस्पून पिसी हुई लाल मिर्च, डेढ़ टीस्पून नमक और आधा टीस्पून हल्दी पाउडर। ये सभी मसाले मैं डाल देती हूँ कीमे के अंदर और फिर से मैं इसको मीडियम फ्लेम पर थोड़ा सा भून लेती हूँ। कीमा हमारा अच्छे से भुन गया है। अब हम इसके अंदर डाल देते हैं ये तीन टमाटर, खट्टे वाले टमाटर हैं और इनको मैंने चॉपर में डाल के फाइन चॉप कर लिया था। साथ ही में मैं डाल देती हूँ तीन हरी मिर्चें जिनको मैंने बारीक काट लिया है। थोड़ा सा इसको भी हम भून लेते हैं ताकि टमाटर जो है वो थोड़े से पक जाए। फ्लेम मेरी अभी भी मीडियम ही है। तो टमाटर अच्छे से भुन गए हैं, ऑयल बिल्कुल अलग हो गया है। तो अब गैस की फ्लेम को करते हैं हम लो और डालते हैं इसके अंदर दही। तो एक कप मैंने दही लिया है और ये मैं इसमें डाल देती हूँ।
और अब फिर से हम इसको भूनेंगे। कीमा जितना अच्छा भूनेंगे आप, उतना ही ये टेस्टी बनता है और बिल्कुल भी इसमें से स्मेल नहीं आती है। तो बस इसको अच्छे से भून लेती हूँ जब तक कि जो दही का पानी है वो ड्राई नहीं हो जाता। तो देखिए कीमा अच्छे से भुन गया है। अब डाल देते हैं हम इसके अंदर मटर और आलू। तो ये मैंने आधा किलो फ्रेश मटर ली थी और इसको मैंने छील लिया है, तो ये मैं इसमें डाल देती हूँ। मटर अपनी पसंद के हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हैं। और तीन मीडियम साइज़ के मैंने आलू लिए थे, उनको छील के छोटे टुकड़ों में काट दिया है, ये भी मैं इसी में ही डाल देती हूँ। साथ ही में मैं डाल देती हूँ तीन हरी मिर्चें, कम तीखी वाली हैं ये। अब हम इसको मीडियम फ्लेम पर भून लेते हैं जब तक कि इसमें से ऑयल बिल्कुल अलग नहीं हो जाता। तो कीमा आलू आप बिल्कुल अपनी पसंद के हिसाब से डाल सकते हैं। मेरे बच्चे थोड़ा कम पसंद करते हैं, इसलिए मैंने मटर को, सॉरी मटर थोड़ी कम ही ली है। कीमा बहुत अच्छे से भुन गया है, ऑयल बिल्कुल इसमें से अलग हो गया है। तो अभी हमें आलू और मटर को गलाना है। तो इसके अंदर हम डाल देते हैं तकरीबन एक कप पानी। आप अपनी पसंद के हिसाब से पानी कम या ज़्यादा रख सकते हैं। अगर आपको थोड़ा पतला चाहिए तो आप पतला भी रख सकते हैं। तो बस ये ठीक है। तो मैं प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाती हूँ और मीडियम फ्लेम पर दो सीटी दे देती हूँ। और अगर आप कुकिंग पॉट में बना रहे हैं तो थोड़ा ज़्यादा पानी डाल के इसको मीडियम टू लो फ्लेम पर आलू और मटर के गलने तक पकने दीजिए। कीमा हो गया है हमारा तैयार, बहुत ही ज़बरदस्त नज़र आ रहा है। पिसा हुआ गरम मसाला हम इसके ऊपर डाल देते हैं एक टीस्पून के करीब, और थोड़ा सा डाल देते हैं बारीक कटा हरा धनिया। और ये हो गया है बिल्कुल तैयार। अब मैं इसको डिश आउट करके दिखाती हूँ।
देखिए तैयार है हमारा कीमा मटर आलू, बहुत ही ज़बरदस्त बना है। तंदूरी रोटी के साथ खाइए, नान के साथ खाइए, चपाती के साथ खाइए या फिर पराठे के साथ खाइए, बहुत ही ज़बरदस्त ये लगता है और बनाना इसको है बहुत ही आसान। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।